शारदीय नवरात्रि शुरू हो चुकी है और हम आपको लेकर आए हैं पीताम्बरा पीठ में, जहां आप माता baglamukhi का दर्शन करेंगे पंडित दिनेश पांडे के साथ। यह माता baglamukhi हैं जिनकी आराधना सबसे कठिन मानी जाती है।
ॐ ह्रीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं हृदयं जिह्वा कीलय बुद्धिविनाशाय ह्रीं ॐ स्वाहा।
ओम ह्रीं ओम की नाम से शुरू होती इनकी मंत्र बहुत ही कठिन माना जाता है। माना जाता है कि इनके मंत्र का जाप करने में अगर कोई भी गलती हो तो उसका प्रभाव तत्काल दिख जाता है। यह पीताम्बरा पीठ है जहां पर आप माता baglamukhi का दर्शन करेंगे। माता baglamukhi के बारे में यह भी कहा जाता है कि माता की आराधना अगर सच्चे मन से और सही तरीके से की जाए तो बहुत ही जल्द वह अपना प्रभाव दिखाती हैं। माता के दर्शन मात्र से ही पाप कट जाते हैं। माता के बारे में यह भी मान्यता है कि माता का आराधना इतना कठिन है कि अगर एक छोटी सी भी भूल हो जाए या गलती हो जाए तो माता उसका तुरंत ही परिणाम दे देती हैं, अर्थात सजा तुरंत मिलती है। माता यहाँ कई वर्षों से विराजमान हैं। सीपत चौक पर स्थित पीताम्बरा पीठ में माता की स्थापना की कहानी भी बहुत ही लंबी है। पंडित दिनेश पांडे की माने तो यहाँ पर माता की स्थापना के लिए बहुत ही संघर्ष उन्हें करना पड़ा।
ॐ ह्रीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं हृदयं जिह्वा कीलय बुद्धिविनाशाय ह्रीं ॐ स्वाहा।
परमहंस स्वामी शारदानंद जी ने यहाँ पर इस पीठ की स्थापना कराई है। वे खुद इस जगह पर आकर हवन, पूजन और यज्ञ करा चुके हैं। आपको हम लेकर आए हैं यह पीताम्बरा पीठ के दर्शन कराने। पीताम्बरा पीठ में स्थित माँ के साथ ही भगवान शिव, भगवान गणेश, माता की स्थापना विधि पूर्वक की जा रही है।
ॐ ह्रीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं हृदयं जिह्वा कीलय बुद्धिविनाशाय ह्रीं ॐ स्वाहा।
तो आइए हम आपको दर्शन कराते हैं और लेकर चलते हैं माता जी के पास। आप यहाँ दे जो भी देख रहे हैं वह सब मंदिर प्रांगण में ही स्थित चीजें देख रहे हैं। माता baglamukhi का दर्शन आप प्राप्त कर रहे हैं। आइए हम आपको लेकर चलते हैं माता baglamukhi के पास। माता baglamukhi आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें। माता की मंदिर जाने का रास्ता यह है।
यहाँ पर माता baglamukhi विराजमान हैं। यह भी कहा जाता है कि baglamukhi माता यहाँ पर साक्षात विराजमान हैं। उनकी अब तक इतने मंत्रों से यज्ञ किया जा चुका है कि मानना है कि यहाँ पर जो भी अपनी मनोकामना लेकर आता है वह अवश्य ही पूर्ण होता है। माता baglamukhi.
ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा।
शारदीय नवरात्र के अवसर पर यहाँ दीप भी प्रज्वलित की जाती है।
ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा।
एक सौ आठ से अधिक दीपक यहाँ पर प्रज्वलित की गई है।
ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा।
शारदीय नवरात्र के अवसर पर यहाँ दीप भी प्रज्वलित की जाती है।
ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा। ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा।
माता के दर्शन करने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। चैनल पर बताएं कि आप bilaspur से जुड़े और कौन सी माता का दर्शन करना चाहते हैं। मैं आपको अवश्य ही उन माता जी का दर्शन जरूर कराऊंगा।
ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तव्यं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा।
आने वाले समय में मैं आपको bilaspur में स्थापित सभी नौ दुर्गा पंडालों में स्थापित प्रतिमाओं का भी दर्शन कराऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आज ही कर लें, क्योंकि आने वाले समय में विभिन्न मंदिरों और प्रतिमाओं का दर्शन आपको मिलेगा।
ॐ ह्लीं baglamukhi सर्वदुष्टानां वाचं मुखं पदं स्तब्धं जिह्वा कीलय बुद्धि विनाशाय ह्लीं ॐ स्वाहा।
हमारे चैनल पर आप लगातार बने रहें।